असलम अलेकुम कैसे हैं आप सब आज मैंने बहुत ही हल्दी चाड बनाई है जिसके रेसिपी करूंगे आप से शियर एक बाउल मैंने चने बॉयल कर लिये थे वाइट चने एक बाउल जो है वह ब्लैक चने बॉयल करके रख लिये हैं एक ऐसा बाउल लीजिएगा जिसमें साथ साथ डालें तो यह राउंड में आए और खुब्सूरत से प्रेजेंट हो जाएं देखें यह काले चने और स्फैच चने मैंने डाल दी हैं इसमें प्यास को चॉप करिया था इसको धो के चान लिया है तो मैंने यह भी एक बाउल ल साथ में मैंने खीरे भी कट करके लख लिया है और एक बड़ा टमाटर भी काट लिया है एक बाउल जितने मैं खीरे इसमें डाल देती हूं एक साइड पे यह बीन्स खाया कीजिए स्मार्ट लोग भी और जो मोटे हैं जो स्मार्ट होना चाते हैं लंच में लंच ने लंबर भी है पोटेटो भी हैं और तमाम सेलट के समाने साथ में बीन्स मुझूद हैं जो आपकी हेल्थ के लिए बहुत अच्छे हैं लास्ट में मैं इसके उपर मकई के दाने में ने वाइल करके रख लिए हैं आदा बाउल इसके उपर स्प्रेड कर दूंगी अगर आप मैंने इसको स्प्रेड कर दिया है अगर आप लोग ने किसी स्पेशल गेस्ट को यह सर्फ करना है तो इसको इसी तरह कर दीजिए मिक्स नहीं करें उपर मसाले डाल गए वैसे मैं तो मिक्स करूंगी इसको और जब अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा तो इसमें एक चमच म सॉल्ट की एड़ कर देंगे आप एक चमच नमक के बाद इसमें एक चाड़ मसाले के चमच भी आड़ कर दीजिए अगर आप लोगों के पास लेमन है तो वह भी एक ददद इसके उपर निचोड लीजिए किसी भी एक्स्ट्रा चीज की इसमें जरूरत नहीं है हेल्थ के ह जरूर खाते हैं आप लोग भी ट्राय कीजिए और मुझे कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएगा कि आप लोगों को कैसी लगी पेरी हेल्थ के वाले से रेसिपी अगर आप लोग चाहें तो इसके उपर दही भी शामिल कर सकते हैं मैंने चटनी मना लिए और दही में शाम कि अप सकते हैं?